है गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं आपका एजुकेटर virendra singh। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, जो है, अ, टॉपिक के बारे में। और कई सारे लोग जो है क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि how many questions we need to opt in CSIR examination. आखिर CSIR का जो एग्जाम होने वाला है उसमें part A, part B, part C जो तीन तरीके के आपके सेक्शंस होते हैं उनमें से कितना क्वेश्चन करें कि हम जो है अपने आप को जो है फील कर पाए कि हम सेफर साइड में हैं या नहीं है। अब ये बात जो है ये इस चीज़ पे निर्भर करता है कि आपकी एफिशिएंसी कितनी है, right. So what is your efficiency, इस बात पे निर्भर करता है कि आप कितना एफिशिएंट किसी क्वेश्चन को जो है वो कर पा रहे हैं। अब एफिशिएंसी के ऊपर जब हम चर्चा करते हैं how many questions में, तो आपको ये बहुत समझना जरूरी है कि हमारे पास तीन सेक्शंस होते हैं, ए, बी और सी। अगर आप Lifescience का एग्जाम देने जा रहे हैं 6 जून को, तो ये आपके मन में राइज हो रहा होगा कि कैसे करें। तो अब ये ए बी सी वाले केस को जो है जरा ध्यान से देखने की कोशिश करिए कि आपका क्या होना चाहिए। जरा मैं अगर चर्चा करूं तो मैंने सेक्शन शुरू किया ए, दूसरा सेक्शन होता है बी और तीसरा सेक्शन होता है सी। अब इसमें मैं दो तीन मुद्दों को जो है लेके डिस्कस करूंगा। सबसे पहला यह है कि अगर मैं जनरल बात करूं तो पार्ट ए में टोटल क्वेश्चंस होते हैं 20, पार्ट बी में टोटल क्वेश्चन होते हैं 50 और पार्ट सी में जो है टोटल क्वेश्चन होते हैं 75। इस पूरे के पूरे सेक्शन में आप मिनिमम क्वेश्चन कितने ऑप्ट कर सकते हैं, मतलब अगर आपको मिनिमम क्वेश्चन ऑप्ट करना हो तो आप 0 0 0 कर सकते हैं, मतलब कुछ भी ऑप्ट मत करिए, कोई फायदा नहीं, कुछ नहीं है, आप जो है 0 0 काम कर सकते हैं। इसके बाद अगर मैक्सिमम क्वेश्चन की बात करें तो what about the maximum question, कि मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो कितना ऑप्ट कर सकते हैं। तो मैक्सिमम क्वेश्चन जो है एक पार्ट ए में आप 15 कर सकते हैं, पार्ट बी में 35 और पार्ट सी में जो है वो 25 कर सकते हैं। तो ये मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो ऑप्ट कर सकते हैं कि पार्ट ए में 15, पार्ट बी में 35 एंड पार्ट सी में 25। अब फिलहाल के लिए जरा सा मैं तीनों सेक्शंस में जो मैक्सिमम क्वेश्चन आप ऑप्ट कर सकते हैं उसके ऊपर बात करें। पार्ट ए में जो मैक्सिमम क्वेश्चन आप ऑप्ट कर रहे थे वो था 15। पार्ट बी में जो मैक्सिमम क्वेश्चन आप ऑप्ट कर रहे थे वो कौन सा था, वो था आपका 35। एंड पार्ट सी में जो मैक्सिमम क्वेश्चन आप ऑप्ट कर रहे थे वो था आपका 25। कई सारे जो है वीडियोस में ये सवाल आ जाता है कि अब इनके 15 के 15 के ऊपर जब आप पड़े रहते हैं 15, 35 और 25 के चक्कर में, तो स-, ये दुविधा आती है। अब सोचो कि आपके पास नेगेटिव करने की टेंडेंसी बढ़ जाती है। जो लालच होता है ना, वो लालच बुरी वाला है, और वो लालच जो है वो कहीं ना कहीं ये आपको करवाता है कि 15 के चक्कर में ज़्यादा गलत कर देते हो, 35 के चक्कर में ज़्यादा गलत कर देते हो और 25 के चक्कर में जो ज़्यादा गलत कर देते हो। मैं एक जनरल एजम्पशंस के साथ आगे बढ़ रहा हूं, मतलब अगर मान लेता हूं कि पार्ट ए में आपने सिर्फ कितने क्वेश्चन किए, सिर्फ 5, लेकिन एक्यूरेसी कितनी थी, 100%। अब यहीं पे खेल है आपका, जो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं वो कितनी एक्यूरेसी के साथ करते हैं। मैंने बोला कि आपने 5 पर जो है क्वेश्चन किया और एक्यूरेसी थी, तो यानी 5 इंटू 2 कितना हो जाएगा, आपको मिल जाएंगे 10 नंबर।
ठीक है, ये बात आपको समझ में आ रही। अगर पार्ट बी में मान लो कि आपने 35 क्वेश्चन के लालच में मत पड़ो, अगर सिर्फ और सिर्फ मोटा मोटी जो है मान के चलते वो है 15 क्वेश्चन, ठीक है, अगर सिर्फ आपने 15 क्वेश्चन भी सही किया, 35 में से सिर्फ 15, ठीक है, 35 करने हैं मैक्सिमम, लेकिन है टोटल 50, 50 में से सिर्फ 15 अगर करने जाओगे तो 15 दूना 30, अगर एक्यूरेसी अगेन 100% है तो ठीक है। और अगर जो है एक्यूरेसी आप 10 क्वेश्चन भी मान के चलो पार्ट बी में, ओनली 10 क्वेश्चंस, ठीक है, तो भी आपके पास कितने नंबर आएंगे, 20, 20 क्वेश्चन जो है 20 नंबर आपको मिल जाएंगे 10 क्वेश्चन करने पे। पार्ट सी में से जो है 25 में से देखो, पार्ट सी कंपैरेटिवली जो है ए बी सी की तुलना में, ए और बी की तुलना में थोड़ा सा जो है लीनियंट और इजी माना जाता है। रीजन बीइंग that कि इसके इंफॉर्मेशन जो है वो आपको ज्यादा ये माना जाता है कि इंफॉर्मेशन दिए रहते हैं क्वेश्चंस में और उसके थ्रू आप रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है। अगर पार्ट बी में आपने 20 क्वेश्चन टारगेट करके चले, कितने क्वेश्चन, 20, तो 20 में से अगर 4 नंबर मिला तो कितना हो गया, 80। तो अगर आप देखोगे इस पूरे केस में, अगर आपने पार्ट बी में कितना सॉल्व किया था, पार्ट बी में सॉल्व किया था 15, पार्ट सी में 20, पार्ट ए में 5, 5 दुना 10, 15 दुना 30 और 20 चौका 80, 80 30 10 टोटल सॉल्व किया तो 120 नंबर हो गया बवाल। यही तो गेम है कि आपके पास जो है 120 नंबर लाने के लिए पूरे पूरे ये सब नहीं करने जिस लालच के पीछे आप भगे पड़े। क्या करना है आपको, बेसिक आपको ये ध्यान देना है कि कहीं ना कहीं अगर आपको 120 क्वेश्चन जो है वो अगर 120 नंबर लेके आने तो इन that case आप क्या कर सकते हो कि सिर्फ और सिर्फ एक स्मार्ट अप्रोच जो है वो फॉलो कर सकते हो। अप्रोच का मतलब है कि पार्ट ए को टारगेट रखो, कितना, पार्ट ए को जब टारगेट आप रखते हो तो उस केस में जो है कहीं ना कहीं, ठीक है, तो पार्ट ए में जो है आपने 5 टारगेट कर रखा है, पार्ट बी में 15, पार्ट सी में 20। इतना क्वेश्चन अगर ढंग से टारगेट करोगे ना तो काम बन जाएगा। 5 करने कितने में से, 20 में से, टोटल क्वेश्चन तो 20 ही है ना भाई, और 5 ऐसे लॉजिकल रीजनिंग, ऐसे number and series, diagram, number calculations, syllogism, इनसे क्वेश्चंस आते हैं और ये कर सकते हो। अगर देखा जाए परसेंटेज तो ये वन अपॉन फोर का रेशियो बन रहा है, यानी कि 25%, 4 में से एक क्वेश्चन कर नहीं सकते। आपको क्या 25% नहीं आ रहा है यहां से? अगर आप देखोगे तो मैंने 15 गोल करवाया किसके लिए, that is part B. ये एक्यूरेसी हमने 100% एज्यूम करी है, ध्यान रखना। आप लालच करोगे तो नेगेटिव पे जाओगे, आप कोशिश करो पहले इतने को टारगेट करने के लिए। If but may be may not be, ऐसा कोई केस नहीं होना चाहिए, एकदम 110% श्योरिटी के साथ 5 क्वेश्चन होने चाहिए कि आ रहा है तो तभी 5 करना है, उसके आगे बढ़ना तब जब अगर उसके आगे आ रहा है तो मिनिमम इतने होने चाहिए। ये मिनिमम क्राइटेरिया की मैं बात करूं, ठीक है।
अब इसी केस में जो है आपके पास एक कंडीशन ये बन सकता है कि पार्ट बी में कितना आपने टारगेट किया, 15। अब 15 आउट ऑफ 50 अगर आप देखोगे तो लगभग जो है ये कितना जा रहा है, 30%, यानी कि कुल मिला जुला के 1/3 के आसपास है, यानी 3 क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन भी आपका पार्ट बी में नहीं बनेगा। बन सकता है ना, अगर सही से पढ़ोगे तो बन सकता है, राइट। उसी तरीके से जो है पार्ट बी में देखो जनाब, पार्ट बी में क्या है, दैट इज 20 करने हैं, कितने में से, 75 में से, लगभग जो है वन अपॉन फोर यानी 4 में से 1, यानी अगेन वही 25%। अगर आप बुद्धि का सही इस्तेमाल करिए जनाब तो आपको हर 4 में से एक क्वेश्चन करना एप्टीट्यूड में एकदम सही होना चाहिए। हर 3 में से एक क्वेश्चन सही करना है पार्ट बी में, यानी 3 में से एक बन जाए, 3 में से एक बन जाए, ऐसे आपके पार्ट बी में। और सी में 4 में से एक बन जाना चाहिए, 4 क्वेश्चन अगर आपने देखा उसमें से एक बनना चाहिए। तो ये कुल मिला जुला के अगर आप देखोगे तो यही तो गेम बन रहा है ना। एंड दिस इज बेसिकली ये जो केस आप देख रहे हैं, दिस, यही आपका पूरा का पूरा जो है कंडीशन बन रहा है, ठीक है। तो अगर मैं जो बात कर रहा था part A, part B, part C के लिए, हुआ क्या, अगर आप बुद्धि और सही तरीके से प्रयोग करोगे तो पार्ट ए बी सी में जो 20 क्वेश्चन आते हैं, जो 50 क्वेश्चन आते हैं और जो कितने आते हैं 75 क्वेश्चन, इनमें से पार्ट ए में कितने करने हैं जनाब, पार्ट ए में आप कर सकते हो बेसिक तौर पे 5, अगर 5 से 7 क्वेश्चन टारगेट किया चलेगा। पार्ट बी में से 15 से 20 क्वेश्चन टारगेट किया चलेगा। याद रहे एक्यूरेसी 90 टू 100% होनी चाहिए। एक्यूरेसी ऐसा नहीं कि 5 किया और 5 के पांचों गलत हो गए, तो ऐसे क्वेश्चन मत ऑप्ट करना जिसमें आप तुक्का फिकेशन कर रहे हो या बजरंग बली के नाम से जो है जय मार दे रहे हो, ऐसा नहीं करना चाहिए। क्या करना है भैया, 5 सही है तो सही है, 10-15 किया तो 15 के 15 सही होने चाहिए, एक आध गलती के होने के चांसेस होने चाहिए, ठीक है। और इसके बाद जो है पार्ट सी में 20 क्वेश्चन लेके चलो। अब ये क्वेश्चन जो है वो आपका मिनिमम गोल है, मतलब इतना तो एक्यूरेसी के साथ होना ही होना चाहिए। लेकिन इस एक्यूरेसी के अलावा अगर आपको लगता है कि मुझे अगर 5 क्वेश्चन मेरे बन चुके हैं सही से तो क्या मैं आगे जा सकता हूँ? बिल्कुल, अगर आपको लगता है कि आप और क्वेश्चन जो है ऑप्ट कर सकते हैं तो इतना पहले मिनिमम टारगेट करें और इसके बाद फिर फर्दर जो है आप अपने गोल को जो है इन्हांस करें, ठीक है। सो होपफुली कि आपको ये आइडिया लग गया होगा कि मिनिमम आपका टारगेट क्या होना चाहिए, how many questions with 100% accuracy. I repeat with 100% accuracy, क्योंकि एक्यूरेसी अगर कम हुई तो फिर कोई फायदा नहीं है। आप 25 क्वेश्चन भी कर ले हो, 20-15 क्वेश्चन भी कर रहे हो और सिर्फ पांच परसेंट फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी के साथ 7 गलत 8 सही करके क्या फायदा है ऐसे क्वेश्चन सही करने का, ठीक है। अब देखो 15 कर कर रहे हो उसमें से आठ सही कर रहे हो तो आठ दूना सोलह, और सात गलत कर रहे हो तो इसका पॉइंट फाइव नेगेटिव मार्किंग करोगे तो थ्री पॉइंट फाइव जो है वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव मार्किंग। तो अल्टीमेटली जो है ये नंबर जो आना चाहिए वो काफी कम कर दे रहा है। तो ऐसे पीछे मत भागना जहां पे गलतियां करने के चांसेस जो है वो कैसे हो, वो ज्यादा हो, ठीक है ना। एक्यूरेसी पे ध्यान देना और मिनिमम इतना गोल बना के चलना, इतना हो जा रहा है इसके आगे फिर बढ़ जाना अगर आपको लगता है कि आप कर सकते हैं तो, ठीक है। होपफुली ये जो पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन है आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। ये कोई रामबाण तरीका नहीं है कि इसको करोगे तो हो ही जाएगा। अगेन मैं आपको बता दूं, सिर्फ एक मैथमेटिकल अप्रोच है टू प्रेडिक्ट दैट कि कैसे आप आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.